आप मेरा मुझसे घृणा करते हैं या आपको सचमुच आपकी हालत खराब हो जाती है मेरे सामने आने में।
प्रधानमंत्री से एक सवाल सबसे महत्वपूर्ण क्या पूछते?
यही कि आप इतना झूठ क्यों बोलते हैं?
दोस्तों, एनडीटीवी के वरिष्ठ पत्रकार रहे Ravish Kumar ने छप्पन इंची साहेब कहे जाने वाले यानी कि देश के प्रधानमंत्री narendramodi जी को कई मर्तबा चैलेंज दिया है इंटरव्यू के लिए। Ravish Kumar ने कहा था कि मैं मोदी जी का इंटरव्यू लेना चाहता हूं, उन्हें कई बार खत यानी कि लेटर भी लिख चुका हूं, लेकिन आज तक मोदी जी की तरफ से कोई जवाब नहीं आया है। दरअसल Ravish Kumar चाहते थे कि मोदी जी एक बार उनके सवालों का सामना करें, लेकिन मोदी जी कभी भी Ravish Kumar के सामने नहीं आ सकते। जब वो एनडीटीवी में एंकरिंग करते थे उस वक्त Ravish Kumar की एक ख्वाहिश थी कि जिस तरह से गोदी पत्रकार मोदी जी का इंटरव्यू ले रहे थे, एक इंटरव्यू Ravish Kumar को भी देश के प्रधानमंत्री दे। इसी के चलते आप सभी को याद होगा कि पिछले कुछ सालों में pm modi ने कुछ न्यूज़ चैनलों को अपना इंटरव्यू दिया था। ये इंटरव्यू सोशल मीडिया में कई कारणों से वायरल भी हुए थे। सोशल मीडिया यूजर्स के मुताबिक इसमें एक कारण ये भी रहा कि प्रधानमंत्री अपने पसंदीदा पत्रकार और चैनलों को ही इंटरव्यू देते हैं। इन इंटरव्यू के बाद सोशल मीडिया पर यह चर्चा भी होने लगी कि pm modi ndtv के पत्रकार Ravish Kumar को इंटरव्यू क्यों नहीं देते हैं, क्या वो Ravish Kumar से डरते हैं? इन्हीं चर्चाओं पर Ravish Kumar ने अपनी बात एक बार सामने रखी थी। Ravish Kumar ने कहा था कि शायद प्रधानमंत्री narendramodi मेरे सवालों से घबराते हैं, इसलिए वो मुझे इंटरव्यू नहीं देते हैं। Ravish Kumar ने ये बात Hindi news channel Kashish TV के एक कार्यक्रम में कही थी। इस कार्यक्रम में Ravish Kumar से पूछा गया कि आखिर प्रधानमंत्री narendramodi आपका इंटरव्यू क्यों नहीं देते हैं। इस सवाल के जवाब में Ravish Kumar ने कहा था कि दरअसल मोदी जी मेरे सवालों से घबराते हैं, मोदी जी मेरे सामने नहीं आना चाहते हैं और जब वो मेरे सामने कभी आएंगे तो मैं उनका प्रवचन नहीं सुनूंगा। मैं ये तो नहीं सुनूंगा कि पकौड़ा कहाँ बनता है, दो सौ रुपये में कहाँ बिकता है।
कि आप narendramodi पर, देश के प्रधानमंत्री हैं, उनको लेकर जो आपकी चीज़ें जिस तरीके से आप लिखते हैं या फिर एक एंकर के रूप में जब अपनी बात रखते हैं तो लगता है जैसे कि मन में काफ़ी घृणा है मोदी को लेकर।
नहीं, कोई घृणा नहीं है। आ, ये ज़रूर है कि जब वो मेरे सामने होंगे तो मैं उनका प्रवचन तो नहीं सुनूंगा मैं, ठीक है, कि पकौड़ा कहाँ बनता है, दो सौ रुपये में कहाँ बिकता है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
मैं काउंटर सवाल कर दूंगा, ये मेरी फितरत है। अब ये सवाल करना आ, उनका अनादर नहीं है। प्रधानमंत्री से सवाल करना इस वक्त सबसे बड़ा सम्मान है, उनका भी और भारत की जनता का लोकतंत्र में जो विश्वास है उसका सम्मान।
मैं उनसे काउंटर सवाल करूंगा, ये मेरी फितरत है। अब ये सवाल करना उनका अनादर नहीं है, बल्कि ये भारत की जनता का सम्मान ही है, जिसे चुनकर भेजा है उससे सवाल पूछा जाएगा। Ravish Kumar ने आगे कहा था कि मोदी देश के प्रधानमंत्री है, जब सारी सत्ता उनके पास है तो जवाबदेही के सवाल भी उनके पास ही जाएंगे, क्योंकि एक असंतुलन पैदा हुआ है। असंतुलन ये है कि 99.9% मीडिया इस वक्त घुटनों पर है। उसमें अगर एक आदमी घुटनों पर नहीं है तो उन्हें लगता है कि ये आदमी मोदी विरोधी है। मैं कहता हूं कि मोदी जी आप Ravish विरोधी क्यों हैं? दो सालों से आपने मेरे कार्यक्रमों में प्रवक्ताओं को भेजना बंद कर दिया, तो विरोध कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं या बीजेपी मेरा विरोध कर रही है? बीजेपी से पूछना चाहिए कि क्या मुझसे घृणा करते हैं या सचमुच आप मेरे सवालों से डरते हैं।
उनको लगता है ये कि आप विपक्ष की भूमिका में है, जिस तरीके से आप सरकार पर हमला बोलते हैं।
वैसे तो आ, मैं जिस भी भूमिका में हूँ वैसे तो ज्यादातर मीडिया को उसी भूमिका में होना चाहिए था। और जो सरकार में है उससे सवाल पूछते कहते हैं आप एक पक्षी हैं, और किससे सवाल पूछें? क्या दो प्रधानमंत्री हैं इस देश में? नहीं ना, एक ही है ना। अब मैं कहता हूं कि भाई मोदी जी आप Ravish विरोधी क्यों हैं? वो इस तरह से हैं कि दो साल से आपने मेरे कार्यक्रम में प्रवक्ताओं को भेजना बंद कर दिया है। आपकी पार्टी के लोग 2014 तक क्यों तारीफ करते थे? आप 14 तक तो आप मुझे एसएमएस करते थे, दिन रात मुझे कहते थे कि आप हफ्ते में तो एक दिन बुलाइए, आपके शो में आना बड़ी बात होती है। तो बीजेपी से पूछना चाहिए कि भाई क्या वजह है, क्या आप मेरा मुझसे घृणा करते हैं या आपको सचमुच आपकी हालत खराब हो जाती है मेरे सामने आने में?
मुझे लगता है कि शायद आप मेरे सवालों का जवाब नहीं दे पाते। 2014 से पहले मुझे फोन करके कार्यक्रम में आने के लिए कहा करते थे, फिर अब क्या हो गया है? आपको बता दें कि आए दिन Ravish Kumar को सोशल मीडिया पर बीजेपी समर्थक ट्रोल करते रहते थे, लेकिन दरअसल Ravish Kumar की जो एनडीटीवी थी वो कहीं ना कहीं अब अडानी साहब ने खरीद लिए, इसलिए Ravish Kumar ने भी एनडीटीवी से इस्तीफा दे दिया। लेकिन Ravish Kumar का अभी भी मोदी जी को जो दिया गया चैलेंज वो बरकरार है। Ravish Kumar अभी भी चाहते हैं कि एक ना एक बार मोदी जी उनके सामने बैठे और वो अपने हिसाब से कहीं ना कहीं मोदी जी से सवाल पूछे और मोदी जी जवाब दे।
प्रधानमंत्री से रिक्वेस्ट कीजिए कि वो इस तरह के लोगों को फॉलो ना करें। कोई नहीं मिलता उनको हिंदुस्तान में तो मुझे फॉलो कर लें। मैं उन्हें आश्वासन देता हूं कि बहुत आदर से आलोचना करूंगा, उनको कभी भी अब ऐसा नहीं लगेगा कि मैंने उनका अपमान किया है। बहुत अच्छी कविताएं सुनाऊंगा, हिंदू धर्म के बहुत सारे श्लोक सुनाऊंगा उनको, उनको लगेगा नहीं कि वो एक ऐसे हिंदुस्तान में है जहां उनकी कोई कदर नहीं करता है।
लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगा है कि Ravish Kumar की ख्वाहिश अब अधूरी ही रह गई है, क्योंकि जब तक वो एनडीटीवी में थे तब तक थोड़ा बहुत चांस होता था कि वो कभी ना कभी तो मोदी जी से इंटरव्यू ले ही लेंगे, लेकिन अब जैसे ही उन्होंने एनडीटीवी को छोड़ा है तो ये ख्वाहिश उनकी भी कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई। अब कभी भी इंटरव्यू मोदी जी से उनका नहीं हो पाएगा, क्योंकि मोदी जी यूट्यूब वालों को कभी इंटरव्यू दिया नहीं करते हैं। तो मोदी जी आज भी Ravish Kumar के सामने आने से डरते हैं, कतराते हैं, चमकते हैं, इसलिए शायद कभी भी Ravish Kumar के खत का जवाब मोदी सरकार की तरफ से नहीं आया कि हाँ आप मोदी जी से इंटरव्यू ले सकते हैं।
तो शायद प्रधानमंत्री हैं जो पूरा कार्यकाल बिना प्रेस कॉन्फ्रेंस के इनके बीत गया और आपको भी चाहत रही कि एक बार वो समय दें। अगर वो आप समय मिलता तो आप प्रधानमंत्री से एक सवाल सबसे महत्वपूर्ण क्या पूछते?
यही कि आप इतना झूठ क्यों बोलते हैं?
आपको क्या लगता है कि वाकई में Ravish Kumar के सवालों से मोदी जी डरते हैं? और डरते हैं तो आखिरकार वो डर क्यों है? अगर आप हमें कमेंट करके बताएंगे तो अच्छा लगेगा। ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताएं। अगर आप भी Ravish Kumar को पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। Good bye.